हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा Croatia Country के वर्क परमिट के बारे में। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए हैं तो प्लीज यार नीचे जो लाल बटन है उसे दबा दीजिए, उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसी बहुत सारी हेल्पफुल वाली वीडियो मैं लेकर आता रहता हूं, जिसे देखकर आप फ्रॉड से बच सकते हो या फिर आप शेंजन या किसी भी कंट्री में जाने का सोच रहे हो तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है मेरी वीडियो दोस्तों। और आप दोस्तों शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो कुछ लोगों को ऑलरेडी पता ही होगा भी Croatia Country अब शेंजन में आ चुकी है। अब एक गोल्डन चांस है शेंजन में एंटर होने का, क्योंकि शेंजन में जब आप एंटर हो जाओगे उसके बाद आप पुर्तगाल में जाकर अपने पेपर लोग करवा सकते हो, या कोई भी कंट्री जो आपको अच्छी लगती है वहां पर जाकर आप अपने पेपर लोग करवा सकते हो। मगर अब कुछ लोग ये भी बोल रहे होंगे भी क्रोएशिया के हमने अप्लाई किया था भाई, हमारा वीजा नहीं आया, इस वजह से अब हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अब हम अपना पैसा वेस्ट नहीं करना चाहते, इस वजह से हम डोंकी ही लगा लेंगे। दोस्तों डोंकी में तेरह चौदह लाख दस लाख आप लगा कर जाओगे, रिस्क बहुत होता है। और हम बात करता हूँ भी पहले वीजा क्यों नहीं आया। 2022 के जो अप्रैल था उसके बाद जिन लोगों ने वीजा अप्लाई किया था, इसका क्रोएशिया का परमिट नहीं आया था, वो क्यों नहीं आए थे दोस्तों? क्योंकि वो कंट्री शेंजन में एंटर होनी थी, इस वजह से उन्होंने अपने रूल चेंज कर दिए थे, तो जो अपने उनके परमिट थे वो इशू नहीं किए थे, इस वजह से वीजा नहीं लगा था दोस्तों। मगर 2022 के पहले के आप अगर उठाकर देखोगे तो बहुत सारी वीजा दिया थी इस कंट्री ने। तो इस वजह से अब जो गोल्डन चांस है इस कंट्री ने बहुत जल्दी बहुत ही कम टाइम में वीजा दे रहे हैं दोस्तों। 30 से 35 दिन के अंदर जो इसका वर्किंग टाइम है दोस्तों, परमिट लगकर आ जाता है और कुछ दिनों में इसकी सबमिशन हो जाती है वीएफएस में। उसके बाद दोस्तों 20 से 25 दिन में जो वीजा प्रिंट होकर आपको मिल जाता है। मगर टोटल जो इसका प्रोसेसिंग टाइम बोलूँ तो 2 से 2.5 महीने या 3 महीने ज़्यादा से ज़्यादा, पहले 3 से 4 महीने लग जाते थे, अब लग रहे हैं 2.5 से 3 महीने। तो बहुत ही अच्छा टाइम है। अगर आप भी चाह रहे हो अभी शेंजन में एंटर होना कम पैसों में, सीधी फ्लाइट है दोस्तों, डोंकी के चक्करों से आपको बचा देगी। और अगर आपने वह वर्क भी करना है तो अच्छे खासे पैसे आपको मिल सकते हैं। Croatia Country के वर्क परमिट के बारे में अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, वीएफएस के बारे में आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, तो नीचे जो आईडी है ना मैंने मेंशन की हुई है इंस्टाग्राम की, इस पर जाकर आप मैसेज कर सकते हो, मैं आपको ऑल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। प्लीज दोस्तों कभी भी ऑडियो कॉल मत किया करो, रात को 9-10 बजे भी आप कर देते हो, एक ऑफिस का टाइम होता है, आप उस टाइम मेरे को मैसेज कीजिए, मैं आपको जेन्युइन जो भी इंफॉर्मेशन होगी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा दोस्तों। मैं कभी भी आपको किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो मैं आपको हेल्प भी करूंगा। अगर आपके साथ किसी प्रकार का फ्रॉड हो गया है, उस पर वीडियो बनानी है तो उस पर वीडियो भी बनाऊंगा। प्लीज दोस्तों ऑडियो कॉल मत किया करो बार बार, क्योंकि सभी की ऑडियो कॉल उठाना मेरे लिए संभव नहीं होता है हर टाइम। अगर आपको कुछ भी चाहिए होता है आप अपना मैसेज ड्रॉप कर दो, मैं आपको खुद रिप्लाई कर दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आपने इस वीडियो को लाइक करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।